आज हम पढ़ेंगे लिंग तथा लिंग के भेद। लिंग, बच्चों लिंग का शाब्दिक अर्थ होता है चिन्ह, अर्थात संज्ञा शब्द के जिस रूप से स्त्री अथवा पुरुष जाति के होने का बोध हो उसे हम लिंग कहते हैं। जैसे कि माता पिता, राजा रानी, इन सभी शब्दों से हमें स्त्री अथवा पुरुष जाति के होने का बोध हो रहा है। इसके लिए हम कुछ उदाहरण ले लेते हैं जिससे स्पष्ट हो जाएगा कि लिंग किसे कहते हैं। जैसे कि अध्यापिका पढ़ा रही है, मोहन गा रहा है, वैशाली खाना बना रही है, अमित कविता लिख रहा है। बच्चों आपने देखा इन वाक्यों में मोहन तथा अमित इन शब्दों से हमें पुरुष जाति के होने का बोध हो रहा है। वहीं अध्यापिका तथा वैशाली इन शब्दों से हमें स्त्री के जाति के होने का बोध हो रहा है। तो इस प्रकार से संज्ञा शब्द के जिस रूप से हमें स्त्री अथवा पुरुष जाति के होने का बोध हो वे लिंग कहलाते हैं। अतः ये सभी शब्द कहलाएंगे लिंग। तो लिंग की परिभाषा इस प्रकार से होगी कि संज्ञा शब्द के जिस रूप से उसके स्त्री अथवा पुरुष जाति के होने का बोध हो उसे हम लिंग कहते हैं। अब हम पढ़ेंगे लिंग के भेद। लिंग के दो भेद होते हैं, पहला होता है पुल्लिंग, दूसरा होता है स्त्रीलिंग। पुल्लिंग, जो शब्द हमें पुरुष जाति के होने का बोध कराते हैं वे पुल्लिंग कहलाते हैं। स्त्रीलिंग, जो शब्द हमें स्त्री जाति के होने का बोध कराते हैं वे स्त्रीलिंग कहलाते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे पुल्लिंग के विषय में। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि जो शब्द हमें पुरुष जाति के होने का बोध कराते हैं वे पुल्लिंग कहलाते हैं। तो पुल्लिंग की परिभाषा इस प्रकार से होगी कि जो शब्द पुरुष जाति का बोध कराते हैं, यानी जिन शब्दों से हमें पुरुष जाति का पता चलता है उन्हें हम पुल्लिंग कहते हैं। जैसे कि लड़का, शेर, बैल, अध्यापक, बंदर, भाई, इन सभी शब्दों से हमें पुरुष जाति के होने का बोध हो रहा है, अतः ये सभी शब्द कहलाएंगे पुल्लिंग। स्त्रीलिंग, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि जो शब्द हमें स्त्री जाति के होने का बोध कराते हैं वे स्त्रीलिंग कहलाते हैं। तो स्त्रीलिंग की परिभाषा इस प्रकार से होगी कि जो शब्द हमें स्त्री जाति का बोध कराते हैं वे स्त्रीलिंग कहलाते हैं, अर्थात जिन शब्दों से हमें स्त्री जाति के होने का पता चलता है वे स्त्रीलिंग कहलाते हैं, या फिर हाँ, उन शब्दों को हम स्त्रीलिंग कहते हैं। जैसे कि नौकरानी, गाय, बहन, माता, अध्यापिका आदि। बच्चों, आपने देखा ये सभी शब्द हमें स्त्री जाति के होने का बोध करा रहे हैं, अतः ये सभी शब्द कहलाएंगे स्त्रीलिंग। तो इस प्रकार से आज हमने अपनी वीडियो में जाना कि लिंग किसे कहते हैं तथा लिंग के कितने भेद होते हैं। संज्ञा शब्द के जिस रूप से हमें स्त्री अथवा पुरुष जाति का बोध होता है उसे हम लिंग कहते हैं तथा लिंग के दो भेद होते हैं, पहला था पुल्लिंग और दूसरा था स्त्रीलिंग। पुल्लिंग जो शब्द हमें पुरुष जाति का बोध कराते हैं वे पुल्लिंग कहलाते हैं तथा जो शब्द हमें स्त्री जाति का बोध कराते हैं वे स्त्रीलिंग कहलाते हैं। अब हम कुछ प्रश्नों का अभ्यास करेंगे जिससे आपने इस वीडियो के अंतर्गत जो भी कुछ सीखा है या जो भी कुछ पढ़ा है आप उन प्रश्नों का अभ्यास करके ये जान सकें कि आपने इस वीडियो के अंतर्गत कितना सीखा है, अर्थात आप अपना मूल्यांकन कर सकें। तो पहला प्रश्न है, लिंग का शाब्दिक अर्थ है मेल, संक्षिप्त, नाम या फिर चिन्ह। इसका सही उत्तर है चिन्ह। अगला प्रश्न है, जो शब्द स्त्री या पुरुष जाति के होने का बोध कराते हैं वे कहलाते हैं पुल्लिंग, लिंग या फिर स्त्रीलिंग। आपने इसका उत्तर सोच लिया होगा। इसका सही उत्तर है लिंग, यानी जो शब्द हमें स्त्री या पुरुष जाति के होने का बोध कराते हैं वे लिंग कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, लिंग के कितने प्रकार होते हैं? तीन, दो, पाँच या फिर चार। इसका सही उत्तर है दो। लिंग के दो प्रकार होते हैं। अगला प्रश्न है, जिस शब्द से पुरुष जाति के होने का बोध हो वह कहलाता है पुल्लिंग या फिर स्त्रीलिंग। इसका सही उत्तर है पुल्लिंग, यानी जिन शब्दों से हमें पुरुष जाति के होने का बोध होता है वे पुल्लिंग कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, कृष्णा शब्द है पुल्लिंग या फिर स्त्रीलिंग। इसका सही उत्तर है स्त्रीलिंग। अगला प्रश्न है, पूज्य शब्द है पुल्लिंग या फिर स्त्रीलिंग। इसका सही उत्तर है पुल्लिंग।